Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, पिछले साल की तरह इस साल भी mbbs की काफ़ी government सीटें इंक्रीज हो रही हैं। मैं आपको इस वीडियो में यह बताऊंगा कि कौन से स्टेट में कितनी mbbs की government सीटें इंक्रीज होंगी। government सीटें चाहे किसी भी स्टेट में इंक्रीज हो रही हों, उसका फ़ायदा उस स्टेट के कैंडिडेट को तो मिलता ही है। इसके अलावा इसकी 15 percent seats all India quota में आने से हर एक स्टेट के स्टूडेंट को फ़ायदा होता है, क्योंकि all india quota की seat इंक्रीज होने से कहीं ना कहीं Cutoff पर सीधे तौर पर इफेक्ट पड़ता है, यानी Cutoff डिक्रीज होती है। और जब 15 परसेंट all india quota की Cutoff डिक्रीज होगी तो निश्चित तौर पर स्टेट Cutoff भी डिक्रीज होगी। तो ये सीटें बढ़ने से इस साल Cutoff में हमें कमी देखने को मिलेगी, यानी कि Cutoff कम रहेगी। तो आइए देखते हैं, अब मैं आपको स्टेट वाइज बता देता हूं कि कौन से स्टेट में mbbs की government seat कितनी इंक्रीज हो रही हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो मैंने इसके बारे में यह ध्यान रखते हुए बुक लिखी है कि कोई भी स्टूडेंट जानकारी के अभाव में अच्छे मार्क्स होते हुए भी अच्छी seat से वंचित न रह जाए। तो इस बुक में सब कुछ जानकारी दे दी है। इसको आप हमारी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या वेबसाइट www.chopraeducation.com से भी डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने टॉप से लो के क्रम में कॉलेज को दिखाया है। इसके साथ ही first round, second round, mop up round का क्या प्रोसेस है, क्या प्रॉब्लम आ सकती है, तो हर एक चीज़ को मैंने बारीकी से समझाया है, तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब इस साल सबसे ज़्यादा new government medical college Tamil Nadu state में इंक्रीज हो रही हैं। इनमें 11 government medical college में टोटल 1450 सीट्स इंक्रीज होने हैं, जिसमें सेवन medical college में 850 सीट्स को परमिशन मिल चुकी है। अभी फोर medical college में 600 सीट्स की परमिशन मिलना बाकी है, जो कुछ ही दिनों में मिल जाएगी। इन 11 कॉलेजेज में अगस्त में एनएमसी का इंस्पेक्शन हुआ था, जिसमें सेवन medical college को परमिशन मिल चुकी थी और अभी फोर medical कॉलेजेज में कुछ कमियां रहने के कारण इनका री इंस्पेक्शन होगा और इनको इसी साल के लिए जल्दी ही मान्यता मिल जाएगी। तो ये सीटों का इजाफा होगा इस बार हमें all india quota में भी। इसके बाद दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश स्टेट है। इसमें eight new government medical college को परमिशन मिल चुकी है और एक कॉलेज को परमिशन मिलना अभी बाकी है। तो यहाँ पर टोटल 900 सीट्स इंक्रीज हो जाएंगी इस कॉलेज को परमिशन मिलने के बाद। अभी फ़िलहाल 800 सीट्स यहाँ इंक्रीज हो चुकी हैं। अब बात करें हम आसाम स्टेट की, तो आसाम में लखीमपुर की medical college को मान्यता मिल चुकी है, इसमें हंड्रेड सीट्स हैं। इसके बाद में झारखंड की बात करते हैं तो झारखंड में भी जो दुमका medical college है उसको परमिशन मिल चुकी है। इसके बाद में झारखंड में जो परमिशन के लिए अवेटिंग कॉलेज हैं, हजारीबाग में हंड्रेड सीट्स हैं और पलामू में हंड्रेड सीट्स हैं। तो ये मैं आपको बता दूं कि नाइनटीन में इन तीनों कॉलेजेस को मान्यता मिल गई थी, एक साल के लिए इसमें mbbs के बैच चले थे। उसके बाद में ट्वेंटी में कुछ कमियां रहने के कारण इनको फिर इनको परमिशन नहीं मिली थी और अभी ट्वेंटी वन में एक कॉलेज को तो मिल गई है, लेकिन इन बाकी दो कॉलेजों को कन्फर्म हम मान रहे हैं कि इस बार परमिशन मिल जाएगी। अभी पंजाब की देखें तो हम मोहाली, होशियारपुर, कपूरथला और जो मलेरकोटला है वहाँ ये चार medical कॉलेजें इस बार के लिए रन हो सकती हैं। अगर ये होती हैं, संभावना है इनको रन होने की, तो 500 सीट्स का इजाफा होगा इसमें। अभी इसमें केरला में दो medical college को परमिशन अभी एनएमसी का इंस्पेक्शन होगा, तो इसके साथ ही अगर इनको परमिशन मिल जाती है तो 200 सीट्स हो जाएंगी। ऐसे ही महाराष्ट्र में दो कॉलेज में 200 सीट्स इंक्रीज होने की संभावना है। अब उड़ीसा का एक medical college है, वैसे स्टेट ने इसके लिए बोल रखा है कि ये 22 से रन होगा, यानी अगले साल से रन होगा। हो सकता है इस बार जो इसमें कमियां हैं वो पूरी हो जाएं तो इस साल से भी ये रन हो सकता है, लेकिन इसको हम अगले साल के लिए मान के चलते हैं कि ये अगले साल से ही रन होगा। अब हम बात करते हैं गुजरात स्टेट की, तो गुजरात में जीएमईआर जो कॉलेज हैं वो पांच कॉलेज रन होने की संभावना है, इसमें 500 सीटें बढ़ने की संभावना है। मैं आपको बता दूं कि जो जीएमईआर की कॉलेजें हैं इनकी all india quota में सीट्स नहीं होती हैं, ये स्टेट के लिए ही होती हैं। तो इन पांच कॉलेजेज में जो इंक्रीज होंगी 500 सीट्स, तो ऑल इंडिया में इससे फ़ायदा नहीं होगा गुजरात स्टेट से, लेकिन स्टेट कैंडिडेट को इसमें फ़ायदा होगा। अब हम एक ओवरव्यू देख लेते हैं, समरी देख लेते हैं। तो अभी तक 1850 सीट्स को परमिशन मिल चुकी है, इतनी सीटों को तो परमिशन मिल चुकी है mbbs की। इसके बाद में 1500 सीटों को परमिशन मिलनी है, जिसमें नए वाले एम्स भी शामिल हैं जो पिछली बार रन हुए थे 50 सीट्स के साथ में जो एम्स रन हुए थे उनको ये मान्यता मिलेगी इस बार, यानी कि 50 से 100 सीट्स हो सकती हैं इसमें।
तो ये हम मान के चलते हैं कि इस ईयर के लिए 3350 सीट्स तो होंगी ही होंगी, इनकी तो पूरी पूरी संभावना है। इनमें 1850 तो हो चुकी हैं, बाकी 1500 सीटें भी इस बार इंक्रीज होंगी। इसके साथ साथ जो बाकी पुरानी कॉलेजें हैं उनमें भी जो इनकी कैपेसिटी है, इनटेक कैपेसिटी है, वो भी इंक्रीज की जाएगी। जैसे किसी कॉलेज में 100 सीटें हैं तो कहीं 150 सीटें की जाएंगी, किसी में 150 सीट्स हैं तो वहाँ 200 सीट्स की जाएंगी। तो ऐसे करके उनमें भी सीटें बढ़नी हैं हमें अभी। तो हम मान के चल रहे हैं कि इस साल के लिए जो टोटल all india quota के लिए सीटें जानी हैं वो अभी हम मान के चल रहे हैं कि 500 सीट्स तो कंफर्म हैं, इससे ज़्यादा 600 सीट्स भी हो सकती हैं। हमें second राउंड तक ये सीटें भी देखने को मिल सकती हैं, 600 सीट्स, जो एक all india quota के लिए काफ़ी अच्छा अमाउंट होता है कट ऑफ डाउन करने के लिए। तो हम मानते हैं कि इस बार कट ऑफ इस सीट्स के इफ़ेक्ट को देखते हुए डाउन रहेगी। अभी कितनी डाउन रहेगी इसका एक सेपरेट वीडियो बनाया जाएगा और फिर आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो इसमें हम ये एक छोटी सी जानकारी आपके लिए लेकर आए थे कि कितने सीटें होंगी जिसके कारण से कट ऑफ डिक्रीज होगी। तो इस बार सीटें पिछली बार की तरह काफ़ी सीटें इंक्रीज होंगी। और लेते हैं आपसे विदा, नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए एनर्जी के साथ में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।